हेलो सुडेंट कैसे हैं आप लोग उमीद करते हैं बहुत अच्छे होंगे तो ग्यानम के डिजिटल प्रैटफोर्म में मैं आज आपका एक और फिर से स्वागत करता हूं जैसे कि आपको पता है कि हर रोज आपके पास जो हैं एक्जाम हो रहे हैं तो उसके लिए मैं फिर से करना ज़रूरी नहीं है बट एक कंसे को पचास परी करना ज़्यादा जरूरी है अगर आप पचास बुक्स पर लेते हैं और उससे समझते नहीं तो उसका कोई बेनिफिट नहीं है बट अगर उसी question को उसी type को आप लोग 50 बरी अच्छे से revise कर लेते हैं तो उसका benefit आप लोगों को जरूर मिलेगा तो मोटिक जो है आज की class का ये है कि जो भी question है आप बार-बार repetition करिए repetition करने से आप लोगों को क्या होगा हर बरी थोट clarity आता रहेगा कि इस question में ऐसा ही क्यों आपके पास दिया गया है चली तो आज की class को हम आप लोगों के साथ यहां पर start करते हैं तो लेजी सबसे बहले very first question देखिए आपके पास first question में क्या लिखा है the core of operating system is cold core का मतलब क्या होता है जो सबसे नजदी की part core का मतलब क्या होता है सबसे नजदी की part internal part जो होता है उसे क्या बोलते है kernel, unix, linux and none of these अब सबसे पहले मैं यहां पे छोटी सी बात आप लोगों को समझाना चाहूंगा सबसे पहले अंदर क्या होते हैं hardware सबसे पहले क्या होते हैं आपके पास hardware यहां पे होते हैं अगर hardware की अगर मैं बात करता हूं तो hardware की उपर आते हैं आपके पास operating system hardware की उपर क्या आते हैं operating system अगर आप लोग इसे खोल देंगे operating system को तो दो चीजे निकल के सबसे पहले सामने आती हैं, सबसे पहले आएगा kernel, फिर उसके बाद आता है shell, ठीक है, तो ये दो चीजे आपके बस निकल के सामने आती है, kernel and cell, तो अगर मैं बात करता हूं, तो यहां पे सबसे important चीज जो है, आपके पास क्या होती है, that is kernel, तो याद कि the core of operating system जो होता है, वो क्या होता है, internal part, सबसे पहले होता है, kernel होता है, kernel के बाद क्या बनते है, shell आते हैं, तो उनकी combination को ही आप लोग क्या बोलते है, operating system यहां पे बोला जाता है, तो इस वज़े से core पूछा था, तो core का मतलब होता है, सबसे internal और सबसे निजदी की पार, तो hopefully बात आपको clear हुई होगी, चलिए बढ़ते हैं next question की तरफ, लेजे next question आपके screen के उपर है, the file extension of Microsoft Word 2013, अब मैं यहां पे आपको बताना चाहूंगा, अभी जो आपके पास current examination हो रहे हैं, आप लोगों ने देखा होगा, अगर मैं बात करता हूँ, SI के exam की तो वहां पे ब comment आ रहे हैं, sir, 2019, 19, 19, पर बच्चे अगर हम बात करता हूँ, 13 में जो आपके पास extension है, वही 19 में भी आपके पास extension क्या है, same है, no doubt, change, चीजे जो है, change होती है, बट इतने भी बड़े पिमाने पे change नहीं होती है, little bit चीजों में, तोड़ असा difference जो है, यहां पे आता है, तो file extension आप सो, आप लोगों से पूछी है, ms word की, ms word की file के हम बात करते है, dot docx, dot dot, dot, dot ppt, तो यहां पे exact answer जो बनेगा, वो बनेगा, dot docx, dot docx, जो है, आपके पास बनेगा, और यह जो है, 2007 का है, ठीक है, तो यह इस बज़े से answer नहीं दिया जाएगा, sorry, यह नहीं, यह, अग उसके आगे के जितने भी आए है, dot docx, के नाम से आप लोग जानते है, ppt, जो होता है, वो पावर पॉइंट का होता है, तो इस बज़े से answer क्या जाएगा, आपके पास a option, यहां पर answer चला जाएगा, ठीक है, hopefully यह बात आपको clear है, कि a option इसका answer जो बिलकुल सही रहेगा, च semantic, logic, worm या malware, अगर मैं यहां में बात करता हूँ, आप लोगों को पता होना चाहिए कि malicious word का meaning क्या है, आपके पास जो बहुत ही खतरनाक हो, जिसके बारे में हमें कुछ पता ना हो, तो वो होता क्या है, malicious software is also known as wood sector virus, semantic, logic, worm या फिर malware, अगर मैं बात करता हूँ, malicious को word को आप ल malware के अंदर, किसके अंदर define करेंगे, malware के अंदर, तो जितने भी thread होते है, malware अपने आप में क्या होता है, type of viruses होता है, जैसे trojan horse आ गया, spyware आ गया, spam आ गया, बो सारे के सारे क्या है, malicious software है, बो सारे के सारे क्या है, malicious software है, जो कि malware के अंदर आते हैं, सबसे पहले अंदर आता है ट्रोजन होस ठीक है फिर इसके आगे अगर मैं बात करता हूं नेक्स्ट आपके पास ट्रोजन होस आगया स्पाई वियर अगर स्पैम ठीक है और भी ऐसे चीज़े जो है इसके अंदर रखी जाते तो इस बज़े से इसको क्या बोला जाता है मालवेर के नाम से आप लोग यहाँ पर जानते हैं मलीशिय सॉफवेर को ठीक है अगर हम यहाँ बात करते हैं कौन सा ऐसा जो फोर्मूला है है जो चेक करता है की कंडि味्शन जो है वह त्रू है यह फिर आपके पास फॉल सब्स दलब करता हूं आप लोगों इसके बारे में पता होना चाहिए कि अगर ये true है तो ये होगा अगर ये गलत है तो वो होगा इसका मतलब होता है इसका answer कह जाएगा if इस बात का मतलब है कि यहाँ पर answer कह जाएगा if statement आपके पास यहाँ पर answer जाना है तो hopefully बात यहाँ तक आप लोगों को सभी को clear है ठीक है जी done है बात next बात करते हैं देखिए next vision की बात करते हैं TCP and UDP belong to what layer of the OSI model अगर मैं यहाँ पर बात करता हूँ देखिए सबसे बड़ी बात आपके पास क्या है अगर यहाँ पर transport layer है presentation layer है session layer है and application layer है अगर मैं पहले OSI की बात करूं तो equation तो यह भी बन जाता but is the full form of OSI model open source interconnection ठीक है यह आप लोगों को पता होना चाहिए अब अगर मैं यहाँ में बात करता हूँ तो मैं उसका reply भी कर दूँगा अगर किसी का गलत हुआ अगर सही हुआ तो फिर मैं उसको best wishes भी आपके साथ में वहाँ पर reply कर दूँगे कि हाँ आपका बिल्कुल सही आया है अगर यहाँ में बात करते हैं तो क्यों वह आपके पास OSI model में होते हैं वो होते हैं ट्रांस्पोर्ट लियर वह किसके अंदर होते हैं ट्रांस्पोर्ट लेर की उपर और OSI model की मैं बात करता हूँ तो seven layer आती है ठीक है एक मैं तरीका बताया था p d n ts p.a इस से याद रखेंगे फिजिकल डियर डेटा लिंक लिए नेटवर्क लियर ट्राइशन लियर प्रजेंटेशन लियर इस से भी आप लोग याद रख सकते हैं तो यह आपके लिए बड़ी काम की चीज बनेगी तो तो hopefully बात यहां तक आपको clear है ठीक है चलिए next question देखिए next question आपकी screen के ओपर यह रहा next question की बात करते है the dash pen is a small input device used to select and display the object on a screen ऐसा कौन सा pen होता है ink pen है magnetic pen है light pen है या फिर none of the above तो कौन सा pen है अब आप लोगों को यहां पे इसका answer जो है बता होना चाहिए और बिल्कुल straight forward question है जो की input device से लिया गया है अगर मैं बात करता हूँ ink pen की तो अबे से बात नहीं होगी अब हम लोग जो है digital के बारे में बात कर रहे हैं तो यह तो अपने अब में Microsoft word is an example of तो आपके पास यह जो question लिया गया है यह है software से तो guys basically हमें पता होना चाहिए कि कितने type के software होते हैं जरुली कुछ हमें software के वर्किंग के ओपर इफेक्ट पड़ता है application का मतलग होता है कि ऐसे सारे के सारे जिनने आपके सिस्टम से रिमूब कर दे जाए तो खुद की property हम होते किसी और की property हम नहीं होती है और अगर मैं बात करता हूँ last आपके पास utility की तो utility में वह सारे के सारे software रखे जाएंगे जिनमें आपके स्पीड आपके सिस्टम की स्पीड को increase किया जाता है बूस्ट किया जाता है ठीक है तो operating system जो आएगा वो तो अगर डिलीट कर दो कि तो कुछ करी नहीं पाओगे तो यह तो system software में चला जाएगा ठीक है तो यह आपके पास answer नहीं बनेगा processing device ही तो बैसे ही cancel out हो रहा है और application का मतलब होता है कि अपनी property जो है हाम होती है तो Microsoft Word को डिलीट कर दो को तो यह इसी के ओपर काम नहीं कर पाओगे किसी और को इफेक्ट नहीं पड़ेगा तो answer बनेगा c option answer क्या बनेगा आपके पास c option यहां पे answer बनेगा तो इन्पूर डिवाइस अपने आप में ही cancel out हो रहा था तो hopefully यह बात आपको clear है ठीक है जी चलिए next question देखिए next question अब आपके पास यह रहा connection oriented protocol कौन कौन से होते है टेलनेट है आर्पानेट है OSI है या फिर TCP है अगर मैं यहाँ बात करता हूँ तो connection oriented जो है आप लोगों को हमेशा याद रखना है TCP है अब TCP का full form आप लोगों को मेरे को ping करना है YouTube के ओपर आप लोग जो है हमारे channel पर जाके TCP का full form आर्पनेट का full form OSI का full form जो है हमें पिंग करेंगे ताकि हम आपको इसके बारे में ब authenticated on a network by supplying user name and dash IP address account number credit card number या फिर password ठीक है तो authenticity का मतलब होता है किसी की ब्यादता या फिर परमानता आप लोग चेक करेंगे तो user and authenticated on a network ठीक है IP address के थुरू account number के थुरू account number कोई बात नी बन रही है करेंडी का number कोई बात नी बन रही है अक्षर बच्चे IP address या फिर password के ओपर यहां में बात कर रहे हैं किसी की बैदता चेक करनी है अगर मान लेजी आप Gmail open करते तो आपका user ID पासवर्ड क्या होना चाहिए सही होना चाहिए तो user ID तो है नहीं तो यहां पर क्या दिया गया है पासवर्ड के थरू हम लोग यहां पर चेक कर पाएंगे कि यह जो value आपको given किया गया है वो सही है या गलत है तो hopefully यह बात आपको clear है ठीक है जी चलिए next question देखिए next question में क्या है a new laptop has been produced the way less is and smaller and use less power previous laptop model which of the following technology has been used to accomplish this आज की टाइम पर जो आपके पास laptop आते हैं वो size में भी चोटे हैं और उसका weight भी कम है तो और उनकी processing भी fast है तो हम कोंसी technology का use कर रहे हैं जिसके थरूँ वो सारे के सारे यहां पर काम कर रहे हैं तो सबसे पहले universal serial bus mouse mouse तो का कोई काम है नहीं है आप लोगों को पता चल रहे हैं आप फास्टर एंडवस्ट मेमरी RAM का weight से तो कोई relation ही नहीं बना next आपके पास blu-ray disc यह तो अपने आपने एक डिस्क होती है चक्री के नाम से आप लोग जानते हैं तो अपने आपने आपने replace कर दिये है अब उसका weight क्या है आपके पास कम है और उसके speed जो है previous के मुकाबले काफी ज़्यदा fast है तो यहां पर answer क्या बनेगा D option answer क्या बनेगा D option आज इड़ेट में laptop लेने जाते हैं अभी hardest मत खरीदिएगा SSD खरीदिएगा अब आप लोगों को यह पता होना चाहिए ठीक है तो hopefully बात यह भी clear है next question की बात करता हूँ where file format is associated with what type of file अगर मैं यहां बात करता हूँ देखो simple सी बात है ऐसे question भी paper में पूछे जाते हैं वीडियो sound image या word document अगर वेल की बात करी जाए यह question इसलिए important होगी आपकी real life में आप लोग इनका यूज करते हो तो सबसे पहले video file तो यह नहीं है अगर मैं यहां पर बात करता हूँ image की या फिर आपके पास word document की तो यह क्या है एक sound file होती है जिसका की आप लोग यूज करते हैं तो image file और यह word document नहीं है तो अगर image की बात करता हूँ तो अगर यहां पर यहां पर यहां पर आंसर कर सकते थे ठीक है जी आई एफ आता तो यहां पर web is known as कि आप किसी web के तुरू navigate कर सकते हैं एक जगह से दूसरे जगह के ओपर तो वो क्या होते हैं web a site या फिर web browser या internet या worldwide web तो worldwide web के तुरू internet का access किया जाता है internet के तुरू से चलाया जाता है web a site कुछ भी नहीं है website होता तो उसमें चीजों के जाता है तो आप लोग इसका अंसर करेंगे web browser के तुरू navigate किया जाता है एक जगह से दूसरे जगह के ऊपर आप लोग एक जगह से दूसरे जगह के ऊपर move कर जाते हैं तो आंसर क्या बनेगा web browser hopefully बात यहां तक क्लियर रहे लिजी नेक्स विशन देखिए rows of relation are called entity, degree, tuple या none of the above अगर हम यहां पर बात करते हैं तो उसे क्या बोला जाता है rows जो होते हैं आपके पास rows को आप लोग अक्सर टपल के नाम से भी जानते हैं और यह question जो है database से लिया गया है तो answer क्या बनेगा? C option आपके पास यहां पर बनेगा, hopefully बात यह भी clear है next कि अगर हम बात करता हूँ BIOS is used for, सबसे पहले तो BIOS का full form आप लोगों को मेरे को sin करना है आप लोग पिंग करेंगे कि बढ़ी तो full form of BIOS ताकि मैं यह भी देख पाऊं कितने बच्चे हमें पिंग करते हैं, कितने बच्चे हमें लाइक करते हैं, कितने बच्चे के comment हमें मिलते हैं अगर BIOS की बात करते हैं by operating system, by compiler, by interpreter या by application software तो हम लोगों को यहां पर पता होना चाहिए कि BIOS जो होता है, basic input output system जो होता है, वो क्या होता है, वो कैसे काम करता है, जब भी operating system आप लोग स्टार्ट करते हैं, तो सबसे पहले क्या काम होता है, basic input output system BIOS का full form मैंने बता भी दिया है, पर फिर भी आप लोग वहां पे हमें पिंग जरूर करेंगे, comment जरूर करेंगे, तो जब भी operating system होन होता है, तो सबसे पहले क्या है, BIOS का ही आप लोग यूज़ करते हैं, सबसे पहले किसका जो काम होता है, basic input output system आप लोग यहां पे क्या करत होता हूँ, सबी को all the best, जिस भी exam के लिए आप जा रही है, सभी बच्चों को all the best, ग्यानम की पूरी team की करब से all the best, अगर आप Instagram पे हमें follow करना चाहते हैं, ग्यानम.college से हमें follow कर सकते हैं, Telegram में ग्यानम नाम से सर्च कर सकते हैं, YouTube पे ग्यानम.college के नाम से आप हमें स 646-888-377 पे आप भी हमें कोंटक्ट कर सकते हैं तो उमीद करते हैं कि आप जिस भी एक्जाम की तयारी कर रहे हैं वो जल्दी से जल्दी आप लोगों का क्रैक हूँ और जिस पोस्ट के लिए आप जाना चाहते हैं वहां पे आप जरूर पहुंचे पूरे ग्यानम की तरफ स से हम आपको अपनी best wishes देते हैं ओके गाइस थैंक यू जुड़ने के लिए आप सबी का बहुत बहुत धन्यवाद